उत्तराखंड पुलिस के मैथ्स और रीजनिंग सेशन में आप सबका स्वागत है। आज जो टॉपिक कर रहे हैं हम, इसका नाम है एनालॉजी। और जो ये एनालॉजी है ये वर्ड बेस्ड है, वर्ड बेस्ड नहीं है, ये एनालॉजी है आपकी नंबर बेस्ड एनालॉजी, ठीक है। सादृश्यता, सादृश्यता को अगर आप समझें तो इसका मतलब होता है जैसे को तैसा। अगर आप मेरे एक पत्थर मारोगे तो मैं आपके एक पत्थर मारूंगा। आप अगर मेरे बारे में कुछ अच्छा कहोगे तो मैं आपके बारे में कुछ अच्छा कहूंगा। आप अगर मुझे बुरा कहोगे तो मैं आपके बारे में एक बुरा कहूंगा, जैसे को तैसा। जैसा इन दोनों नंबर्स के बीच में हो रहा है वैसा ही तीसरे और चौथे नंबर के बीच में होना है, यह आपने समझना है। तो समझिए कैसे देखें, छह से पांच हो रहा है मतलब एक नंबर कम हो रहा है, चार से तीन हो रहा है मतलब एक नंबर कम हो रहा है, एक से शून्य हो रहा है एक कम हो रहा है, पांच से चार हो रहा है मतलब एक कम हो रहा है, ठीक है। ये पीडीएफ आपको कहां मिलेगी, एनालॉजी दो हज़ार पच्चीस डॉट पीडीएफ करके Pathshala Rishikesh हमारा टेलीग्राम चैनल है, उसमें आप जाएंगे, फाइल्स में जाएंगे, फाइल्स में जाएंगे, ऊपर सर्च का ऑप्शन आएगा, वहां पे जाके आप सर्च कर लेंगे तो एनालॉजी दो हज़ार पच्चीस मिलेगी। उसमें type two number based analogy है, वहां से आप इसके क्वेश्चन कर सकते हैं। अगेन सौ से डेढ़ सौ क्वेश्चन जरूर कीजिए, और अगर आप ये सही से कर लेते हैं तो नंबर से आपकी मोहब्बत बढ़ेगी, नंबर से मोहब्बत बढ़ेगी तो मैथ्स करने में आसानी होने वाली है, होगी। तो ऐसा ही इसमें करना है, सात से छः, आठ से सात, नौ से आठ और पाँच, ऐसा केवल और केवल एक ही ऑप्शन है जो कि है ऑप्शन नंबर चार। टिक कीजिए और मेरे प्यारे बच्चों आगे बढ़ जाओ। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पे। तो आपने देखा कि ये बड़ा सा कोई नंबर दिया हुआ है, इससे ये छोटा नंबर बना रहे हैं, बड़े से नंबर से एक छोटा नंबर बना रहे हैं, तो दिक्कतें हो रही हैं। आपने बोला हाँ हो रही हैं। तो आप क्या करो, छः और चार को जोड़ो दस और पाँच पंद्रह। आपने बोला ओहो, जोड़ करके पंद्रह बन जा रहा है। ऐसी आप यहाँ पे देखिए, सात और नौ सोलह और आठ चौबीस, चौबीस आंसर हो जाएगा। क्या कर रहे हैं, अंकों का योग कर रहे हैं, अंकों का योग कर रहे हैं। हर बार कुछ और और करते हैं, अलग-अलग तरीके हो सकते हैं, मेथड हो सकते हैं, वो आपने देखना है। और अगर आप इन्हें सही से देखना चाहते हैं तो बार-बार एक चीज़ कह रहा हूं कि पहाड़े एक से लेके बीस तक याद करो और स्क्वायर भी कम से कम एक से लेके बीस तक शुरुआती दौर में याद कीजिए, और क्यूब्स जो हैं आपके एक से लेके दस तक याद कर लीजिए।
क्वेश्चन नंबर तीन ये आपके लिए है, आपने कमेंट करना है, होमवर्क है कि क्या आंसर होगा। ठीक है, और ये बात समझ में आपने ये देखना है कि तीन से दो सौ तिरालीस कैसे पहुंचे, स्क्वायर करके पहुंचे, क्यूब करके पहुंचे, पावर चार, पावर पाँच, पावर छः, कहीं ऐसा करके तो नहीं हो रहा। ठीक है, तो ऐसे करके आपने देखना है और आंसर जरूर कमेंट करके बताइएगा। छः से अट्ठारह हो रहा है तो आपने पहले इन दोनों के बीच में रिलेशन देखना है। आपने कहा कि छः का स्क्वायर कर दें तो होता है छत्तीस और उसको दो से डिवाइड कर दें तो हो जाता है अट्ठारह। तो चार के साथ भी ऐसी करो, चार का स्क्वायर किया सोलह, सोलह का आधा कर दिया तो आठ, आठ ऑप्शन में है नहीं, तो कुछ और कीजिए। कुछ और का मतलब छः से अट्ठारह हो रहा है तो आपने कहा प्लस बारह कर रहे हैं, चार में कितना जोड़ दें, प्लस बारह जोड़ के देखो भैया कितना हो रहा है, तो आपने बोला सोलह हो रहा है। अरे आपने बोला बिल्कुल सही हो रहा है। ठीक है, आगे बात में कुछ और भी हो सकता था, कोई और मेथड भी लग सकता था, तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। क्वेश्चन नंबर पांच ही देखिए, एक से चार हो रहा है या एक और चार के बीच में जो रिलेशन है वही चौंसठ और यहां पर क्वेश्चन मार्क के बीच में होना चाहिए। तो एक और चार को अगर आप ऑब्जर्व करो तो एक का चार गुना करें तो चार आता है, तो किसका चार गुना करें चौंसठ आता है, आपने बोला सोलह का, सोलह चौकू चौंसठ, ऑप्शन में गए, ऑप्शन में सोलह मिल नहीं रहा। फिर क्या करें, आपने कहा कि एक जो है वो स्क्वायर होता है और जो चार है वो स्क्वायर होता है दो का, मतलब पहले एक का फिर दो का स्क्वायर लिखा। तो यहां आपने देखा कि ये आठ का स्क्वायर है और ये किसका स्क्वायर होना चाहिए, सात का स्क्वायर, फोर्टी नाइन ऑप्शन में नहीं मिल रहा। ऐसा ही आपके साथ एग्जाम में भी होता है, रुकना नहीं है, कुछ और सोचना है। तो फिर आपने कहा कि चौंसठ जो है वो स्क्वायर ही नहीं, वो क्यूब भी होता है, चार का क्यूब होता है, तो पहले वाला तीन का क्यूब होगा, बोले तो सत्ताईस हो जाएगा। लॉजिक समझ में आया? आपने बोला बिल्कुल समझ में आ गया मास्टर। अगला क्वेश्चन देखिए भैया, अट्ठारह से तीस हो रहा है और छत्तीस से क्या होगा? तो आपने कहा अट्ठारह का दुगना कर दें, छत्तीस होता है, अट्ठारह दूनी छत्तीस, तीस का दुगना कर दें, साठ ऑप्शन में नहीं है, ऑप्शन में नहीं है। कुछ भी करोगे देखो नहीं मिलेगा पहली बार में, अगर नहीं मिले ना तो बुरा मत मानना, दुखी मत होना। पहला तरीका नहीं मिल रहा, कुछ और करो। फिर से करते हैं, अट्ठारह से छत्तीस पहुंचना है तो मैंने कहा अट्ठारह को दो से गुणा की, कितना आ गया छत्तीस, माइनस छः कर दिया, कितना आ गया तीस आ गया। छत्तीस के साथ भी ऐसे ही करो भैया, छत्तीस का दुगना किया बहत्तर में से छः कम किया आ गया छियासठ, ऑप्शन में है, हाँ है, ठीक है। तो आप बोलेंगे जो ये पहले वाला लॉजिक हमने दिया था क्या वो गलत था? नहीं, लॉजिक गलत नहीं था, मगर उस लॉजिक के हिसाब से आंसर्स नहीं दिए हुए थे, मतलब हमें वो लॉजिक ढूंढना था जिसके हिसाब से ये चार में से कोई एक आंसर होगा।
आपने बोला ओके, क्लियर हो रही है बात, समझ में आ गई सबको। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ पे आपने देखा पॉइंट के बाद कितनी डिजिट है, आपने बोला दो डिजिट है। यहाँ पे देखोगे पॉइंट के बाद कितनी डिजिट है, चार डिजिट है। तो पॉइंट के बाद दो डिजिट है, अब कितनी डिजिट आएंगी, चार डिजिट आएंगी। तो यहाँ से शुरू करूं, जीरो टू वन, तीन डिजिट तो हो गई, एक जीरो यहाँ लगा दिया, पॉइंट के बाद चार डिजिट ये हैं। ऐसा कौन सा ऑप्शन लिखा हुआ है, आपने बोला तीसरा वाला ऑप्शन लिखा हुआ है। अगर ये लिखा हुआ है तो देखिए और आगे बढ़ जाइए। अड़सठ से 130 या अड़सठ और 130 के बीच में क्या रिलेशन है? कल भी हमने बात की थी कि जो अड़सठ है, जो 68 है, वो चार का क्यूब प्लस चार होता है। चार का क्यूब चौंसठ प्लस चार, फिर उसके बाद पांच का क्यूब प्लस पांच करोगे 130 हो जाएगा। आपने बोला ठीक है। ऐसे ही आप देखिए कि ये 350 किसका क्यूब प्लस ये होता है, तो आपने बोला ये सात का क्यूब प्लस सात होता है, मतलब इससे पहले वाला छह का क्यूब प्लस छह बोले तो 222 आंसर हो जाएगा। कितना आंसर हो जाएगा? 222 आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो भैया, तेरह से 169 तक जाना है। आपने बोला भाई ये तो सीधे सीधे क्या दिया हुआ है, स्क्वायर दिया हुआ है। तो 289 तक अगर आपको जाना है तो सत्रह का स्क्वायर होना चाहिए, सत्रह सीधे सीधे। अब ये उसी बच्चे को दिखेगा जिसे स्क्वायर्स याद हैं। जिस बच्चे को स्क्वायर्स याद नहीं है उस बच्चे को ये दिखने थोड़ा सा मुश्किलात भरे हो सकते हैं। 122 को सोचो, 170 को सोचो, 290 को सोचो, क्या किसी नंबर के स्क्वायर के पास हैं? हिंट दे रहा हूं, हिंट दी है स्क्वायर के पास। आपने आंसर बताना है, ये होमवर्क है। कुछ चीजें छोड़ूंगा ना ताकि आप अपना हल्का सा दिमाग यूज कर लें और आपको ये वाली वाइब आ जाए, हाँ यार स्क्वायर अगर हमें याद होते तो हमें दिखता, क्यूब हमें याद होते तो हमें दिखता। बारहवां सवाल देखो भैया, बयालीस जो है इसे लिख सकते हो छह गुणा के सात, छप्पन को लिख सकते हो सात गुणा के आठ, बहत्तर को लिख सकते हो आठ गुणा के नौ। आपने बोला अच्छा छह सात, फिर सात और आठ किया तो आठ नौ, अब कितना और कितना करेंगे, नौ गुणा के दस करेंगे, नब्बे आंसर हो जाएगा। अगर आपने ये क्वेश्चन किया तो ये याद रखना, एक गुणा गए दो, दो, दो गुणा गए तीन, छह। ये भी बहुत बार पूछा जाता है। इस तरह से भी सीरीज बनती है। बारह हो गया, चार गुणा गए पांच, बीस हो गया, पांच गुणा गए छह, तीस हो गया, छह गुणा गए सात तो आपने बोला बयालीस हो गया, सात गुणा गए आठ, छप्पन हो गया, आठ गुणा गए नौ, बहत्तर हो गया, नौ गुणा गए दस, आपने बोला नब्बे हो गया। इतना ही तो याद करना, आपने बोला अरे याद है नहीं, आगे भी करो, दस गुणा गए ग्यारह, एक सौ दस हो गया, ग्यारह गुणा गए बारह, एक सौ बत्तीस हो गया, बारह गुणा गए तेरह, एक सौ छप्पन हो गया। तेरह गुणा गए चौदह, वन एटी टू हो गया। चौदह गुणा गए पंद्रह, दो सौ दस हो गया। पंद्रह गुणा गए सोलह, दो सौ चालीस हो गया। सोलह गुणा गए सत्रह, ऐसे करके टोटल आपने उन्नीस गुणा गए बीस तक एक बार लिख लेने एक पेपर पे, ठीक है, तीन सौ अस्सी होता है। तो और फिर ये वाले नंबर ना आपने देखने भी है, बयालीस आया तो आपको दिखना चाहिए कि हाँ यहाँ पे छह गुणा के सात थे, छप्पन आया सात गुणा के आठ थे, और दिख ही नहीं रहा, तो दिख नहीं रहा है मतलब गलती किसकी मानी जाएगी, आपकी मानी जाएगी, इसलिए आपने इन्हें देख लेना है। अगला क्वेश्चन देखो भैया, इसमें क्या हो रहा है, आपने बोला तीन को बढ़ा रहा है चार कर दिया, दो को बढ़ा रहा है तीन कर दिया, छह को भी बढ़ा रहा है सात कर दिया, पांच को भी बढ़ा रहा है छह कर दिया। तो चार को बढ़ाओगे पांच, एक ये है एक ये है, छह को बढ़ाओगे सात यही है, सात को बढ़ाओगे आठ, तीन को बढ़ाओगे चार, यही है। एक ही ऑप्शन है, चौथा आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर चौबीस, चौदह, चौबीस दिया हुआ है और साठ दिया हुआ है। चौबीस और साठ आपको कुछ कहता है। देखो साठ जब भी आए तो आप इसे देखो, आठ का स्क्वायर माइनस चार या फिर चार का क्यूब माइनस चार। फिर बगल वाले को भी देखो, आपने बोला अच्छा ये तीन का क्यूब माइनस तीन है, अरे हो गया चौबीस बन रहा है, ठीक है। ऐसी दो सौ दस सोचो किसका क्यूब माइनस क्या होता है, तो छह का क्यूब माइनस छह दो सौ दस होता है। अब तीन के बाद क्योंकि यहाँ पे चार आया था, छह के बाद कितना आएगा, सात आएगा, सात का क्यूब माइनस सात, तीन सौ तैतालीस में से सात घटाओगे तीन सौ छत्तीस आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, चौबीस और साठ एक सौ बीस। फिर आपने बोला यहाँ पे भी कर रहा है, ये दोनों क्वेश्चन सेम लिख दिए हमने, नहीं। फिर यहाँ पे आपने देखा एक सौ बीस फिर से आ रहा है, तो चौबीस के साथ ऐसा क्या करें, तो पांच का स्क्वायर लिखा अगर मैंने, माइनस वन किया पच्चीस होता है, चौबीस हो गया। फिर यहाँ आठ का स्क्वायर माइनस चार किया, फिर यहाँ देखोगे ग्यारह का स्क्वायर माइनस वन, क्योंकि पांच से आठ गया था, तीन जोड़ा था, ग्यारह में तीन जोड़ोगे चौदह का स्क्वायर माइनस चार करोगे, आपने कहा वन नाइन्टी सिक्स होता है, मैं इसे चार घटा दिया, आंसर नहीं आता है। तो कुछ और करेंगे, घबराना है ही नहीं, कुछ और ऐड करते हैं। फिर आपने कहा चौबीस को आप लिखते हो चौबीस दूनी अड़तालीस या टू पॉइंट फाइव कर लो तो साठ आ जाता है। एक सौ बीस का टू पॉइंट फाइव किया, टू पॉइंट फाइव का मतलब दुगना करना है और आधा जोड़ना है, दुगना किया तो दो सौ चालीस और आधा साठ जोड़ा तो तीन सौ आंसर हो गया। आपने बोला ओ ऐसा भी होता है, तो मैं कहूंगा बिल्कुल ऐसा भी आंसर हो सकता है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पे, दोबारा से यही क्वेश्चन आया क्या? दोबारा आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। सोलह सत्रहवां क्वेश्चन देखिए, सात से पचास लिख रहे हैं तो आपने बोला उनपचास बना लेता हूं, स्क्वायर करूंगा प्लस वन होता है, ग्यारह का स्क्वायर करोगे एक सौ बीस होता है और एक जोड़ोगे एक सौ इक्कीस होता है और एक सौ बाईस हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो भैया, पांच से छत्तीस लिख रहा है तो पांच के अगले नंबर का स्क्वायर लिख रहा है, छह के अगले नंबर का स्क्वायर लिख रहा है, सात का स्क्वायर कितना होता है? फोर्टी नाइन होता है। बीसवां सवाल देखो भैया, वन एटी टू, अभी अभी हमने पढ़ा था कि तेरह गुणा गए चौदह करते हो तो वन एटी टू आता है। इसे देखोगे तो पंद्रह गुणा गए सोलह करते हो, ओ सॉरी चौदह गुणा गए पंद्रह करते हो तो दो सौ दस होता है। तीन सौ अस्सी का मतलब हो गया उन्नीस गुणा गए बीस करोगे तो आपने देखा उन्नीस से पंद्रह हो रहा है, मतलब चार कम कर रहा है। चौदह में तेरह गुणा गए चौदह में चौदह में चार जोड़ेंगे तो अट्ठारह आएगा, अट्ठारह गुणा गए उन्नीस करोगे तो मेरे ख्याल से तीन सौ बयालीस आंसर आ जाएगा। आगे बात समझ में? आपने बोला बिल्कुल, कैसे समझ में नहीं आएगी अगर आप इस तरह से करेंगे। पैंतालीस आया तो आपने कहा नौ पंजे पैंतालीस और नौ चौके छत्तीस, तिरसठ आया नौ सते तिरसठ, नौ छक्के चौवन, एक ही ऑप्शन है, टिक कीजिए और आगे बढ़ जाइए। पांच से सौ हो रहा है तो गुणा गए बीस किया, फिर चार से चौंसठ हो रहा है गुणा गए सोलह किया, आपने बोला ठीक है। चार से अस्सी हो रहा है गुणा गए बीस किया, अब तीन में किससे गुणा करेंगे? आप बोलेंगे सोलह से, सोलह गुणा गए तीन करोगे अड़तालीस आ जाएगा। जैसा यहाँ हो रहा था वैसा ही यहाँ पर देखना था, इसी को एनालॉजी कहते हैं। और नंबर बेस्ड एनालॉजी हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमने नंबर सीरीज कर दी, नंबर बेस्ड एनालॉजी कर दी, कर ही दी है लगभग लगभग। और मिसिंग नंबर जब हम करेंगे तो ये तीनों का जो डेडली कॉम्बिनेशन होगा ये आपके नंबर्स के लिए मोहब्बत बढ़ा देगा, नंबर्स को आप पहचानने लगोगे, मैथ्स करने में आसानी होगी। ठीक है, तो इसके सौ से डेढ़ सौ क्वेश्चन ज़रूर आपने करने हैं। अगला देखिए जी, बाईसवां, अड़तालीस, शायद ये तो कल वाला क्वेश्चन आ गया। यहां से देखिए चार से बारह हो रहा है तो आपने बोला गुणा गए तीन करो, पांच का तीन गुना किया, आपने बोला है ही नहीं पंद्रह। फिर आपने देखा चार में तीन से एक कम से गुणा कर रहे हैं तो पांच में एक कम चार से गुणा करेंगे बीस आंसर आ जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए मेरे प्यारे बच्चों, और ये क्वेश्चन होमवर्क होगा आप सबके लिए। आप सबने इसका आंसर बताना है क्या होगा, साथ में लॉजिक भी बताइए क्योंकि हर बच्चे का लॉजिक अलग हो सकता है। पच्चीसवां सवाल, बयालीस है तो चार में से एक कम किया तीन, दो में से एक कम किया एक, ऐसा जिसमें हो रहा हो वो लॉजिक आंसर होगा। तो आपने कहा नौ में से एक कम किया आठ, सात में से एक कम किया छः, ऐसा लॉजिक केवल ऑप्शन नंबर वन में ही मिल रहा है और किसी में भी नहीं मिल रहा है। तो उत्तराखंड पुलिस और UKPSC का भी नोटिफिकेशन आ गया है, तो यूकेपीएससी प्रीलिम्स सीसेट के लिए भी आप ये जो सीरीज चल रही है इसे फॉलो कर सकते हैं। और साथ ही एक दो पोस्ट और आई हैं, उनके लिए भी रीजनिंग वाले पोर्शन के लिए आप इन्हें फॉलो कर सकते हैं। तो करते रहिए Pathshala Rishikesh के साथ, बने रहिए। जय उत्तराखंड, जय भारत। Thank you.